क्या UP POLICE का रिजल्ट NOV के तीसरे सप्ताह में आएगा? ये सबसे बड़ा सवाल है आपके भी सामने और हम सबके सामने, सबके सामने, क्या कमीशन के सामने भी ये बहुत बड़ा सवाल है कि हम UP POLICE भर्ती का रिजल्ट NOV के तीसरे सप्ताह में दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, जो अभी लेटेस्ट खबरें हैं, जो सबसे ज्यादा लेटेस्ट खबरें चल रही हैं, वो यही चल रही है कि अभी जो लेटेस्ट न्यूज आई है, जो अभी कुछ समय पहले आई थी, अभी लेटेस्ट का मतलब आज और कल की नहीं है, तीन चार दिन पहले आई थी कि जो UP POLICE का रिजल्ट है वो NOV के तीसरे सप्ताह में घोषित हो सकता है। लेकिन अभी तक ऐसी कोई पुख्ता न्यूज नहीं आई है जिससे कंफर्म हो जाए कि UP POLICE का रिजल्ट NOV के तीसरे सप्ताह में आ जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि UP POLICE के रिजल्ट में क्या UP POLICE का रिजल्ट इसी तीसरे सप्ताह में आ जाएगा जो बात हो रही है, या इससे आगे जा सकता है और देरी हो सकती है। तो उन चीजों पर हम बात करेंगे आज के इस सेशन में। तो प्यारे बच्चों, आप सभी UP POLICE के रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हो, क्योंकि हम दिवाली निकल गई, दिवाली पे इंतजार कर रहे थे, क्योंकि पहले भी ऐसी एक खबर आई थी कि अक्टूबर के लास्ट तक UP POLICE भर्ती का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, लेकिन वो भी न्यूज बिल्कुल खराब निकली, मतलब कोई भी दम नहीं निकला, खोखली न्यूज निकली एकदम। तो अब हम ऐसी न्यूज जो बार बार हर महीने दी जा रही है, अक्टूबर में भी न्यूज आई थी कि अक्टूबर में रिजल्ट आ जाएगा, इसके बाद ये आपका NOV में, आ, आ, अक्टूबर से पहले जो है सितंबर में भी एक न्यूज दी गई थी, फिर अक्टूबर में दिया गया, अब NOV के तीसरे सप्ताह में दे दिया है। मतलब बार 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 खबर आ रही है कि हाँ रिजल्ट आएगा, लेकिन ये नहीं पता चल पा रहा रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा। तो उन चीजों पर हम बात करते हैं। जैसे मैं देखो लेटेस्ट खबर की बात करूं तो सबसे जो लेटेस्ट अपडेट है अभी, अभी जो सबसे लेटेस्ट अपडेट है वो ये है, यूपीपीआरबी की तरफ से ये जो है नोटिस आया था, इसमें स्पष्ट लिखा था कि भाई ये जो उत्तर कुंजी है इसकी जो है वो प्रकाशित कर दी गई है तीस दस दो हजार चौबीस को। इसके बाद उल्लेखनीय है कि प्रत्येक पाली के निरस्त प्रश्नों के अंक माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद द्वारा निर्धारित रिट याचिका संख्या ये दी है, पवन कुमार अग्रहरी बनाम यूपीपीएससी में दी गई व्यवस्था के अनुसार दिए जाएंगे। फिर देखो यहां पर इस चीज को पढ़ो, ये आपके काम की है। लिखित परीक्षा के परिणाम के शीघ्र प्रकाशन की दिशा में यूपीपीआरबी द्वारा सतत कार्य किया जा रहा है। मतलब सतत कार्य किया जाने का मतलब है कि लगातार यूपीपीआरबी लगा हुआ है कि आपका रिजल्ट जल्दी से जल्दी घोषित किया जाए, लेकिन वो हो क्यों नहीं पा रहा, उसका रीजन देखते हैं। आशा है कि NOV के, आशा है, आशा ये भैया होप है आप सभी के लिए और हमारे लिए, बस आशा है कि हाँ आ जाए। तो आशा है कि NOV के तीसरे सप्ताह में यूपीपीआरबी द्वारा चयन के अगले परिणाम डीबीपीएसटी हेतु उपयुक्त अभ्यर्थियों की सूची प्रकाशित की जाएगी। इस संबंध में अधिकारी सूचना बोर्ड की वेबसाइट पर यथा समय पर दी जाएगी। मतलब कुल मिला के इस न्यूज से तो यही स्पष्ट है कि आपका रिजल्ट NOV के तीसरे सप्ताह में आ जाएगा। लेकिन ऐसी खबरें तो लगातार आ रही हैं, तो ऐसा तीसरा सप्ताह में कोई ज्यादा बड़ा समय तो है नहीं, बस तीसरा सप्ताह अब लगने ही वाला है, इस वीक के बाद NOV का थर्ड वीक ही है। तो अगर ये न्यूज सही है तो इसका मतलब इसके हिसाब से जो रिजल्ट है वह वो आपका अगले सप्ताह में आ जाना चाहिए। मतलब 18 तारीख से लेकर आगे आपका रिजल्ट जो है उस सप्ताह में 18 तारीख के बाद किसी भी डेट पे आ सकता है।
इस न्यूज के अनुसार। लेकिन ये लगातार देरी हो रही है, कुछ न कुछ वजहों से ही हो रही है, या तो व्यवस्था, क्योंकि एक खबर और आई थी बीच में कि आ, जो है आयोग ने सभी से हर जगह जितने भी सेंटर्स हैं वहां पे डिटेल मांगी थी, बताओ भाई कितनी मशीन है, वेट मेजरमेंट वाली मशीनें सही है, कितनी खराब है, पूरा डाटा दो। इसका मतलब प्रक्रिया तो चल रही है, आप सभी का प्रोसेस तो चल रहा है, क्योंकि ये भर्ती आपको पता है री एग्जाम हुआ है, पहले एक बार हो चुका था, सारी चीजें तब से फिर डिले हुई, आपका चार पांच छह महीने के ड्यूरेशन के बाद फिर से पेपर हुआ, री एग्जाम हुआ, और फिर उसके बाद फिर रिजल्ट में इतनी देरी। तो ये UP POLICE का जो इंतजार है हमारे विद्यार्थियों, आप सभी का लगातार बढ़ता जा रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि आपके सब्र का बांध टूट जाए, लेकिन सब्र बनाए रखो, चिंता मत करो, रिजल्ट जल्दी आ जाएगा। आपका NOV के थर्ड वीक का इन्होंने बोला है, इसी और देख लो, अगर NOV के थर्ड वीक में नहीं आता तो फिर तो भाई कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि रिजल्ट बिना करे नहीं आएगा। फिर फिर कुछ ना कुछ देखेंगे हम सभी, आप सभी को पता है हम टीचर लोग तो आपके साथ हमेशा खड़े रहते हैं, जब भी हमें लगती है कोई भी चीज की ये होना चाहिए जो नहीं हो पा रहा है, कुछ गलत हो रहा है, तो तुरंत आ जाते हैं आपके सामने। तो ऐसे ही अगर बाई चांस नहीं आता है तो फिर कुछ देखते हैं, कुछ ना कुछ करेंगे जिससे UP POLICE का रिजल्ट जल्दी से जल्दी आए, क्योंकि इतनी देरी का भी कोई लॉजिक लग नहीं रहा है इतना बड़ा। इतने बड़े बड़े सारे काम होते हैं जो डेट पर होते हैं, बिल्कुल फिक्स टाइम पे होते हैं, लेकिन UP POLICE की परीक्षा का परिणाम में इतनी देरी का होना कोई ज्यादा उचित नहीं है। तो देखते हैं बच्चों, NOV के तीसरे सप्ताह का आप सभी वेट करिए, उसके बाद करेंगे कुछ ना कुछ। Okay dear students, bye bye.